चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें, जिससे कि आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, चैनल Indian Dastarkhwan में आज हम बनाएंगे Egg Biryani Maggi, जो कि इतनी ज़्यादा मज़े की, इतनी ज़्यादा टेस्टी और बिल्कुल यूनिक हमारी Egg Biryani Maggi बनकर तैयार होगी। तो ये काफ़ी इजी तरीका है कि इसको हर कोई बना भी सकता है, स्टूडेंट वगैरह। तो रेसिपी पसंद आने पर चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे तैयार करना है। तो इसको बनाने के लिए पैन हम फ्लेम पर रखेंगे और पैन में हम एक tbsp कुकिंग Oil डाल देंगे। Oil हमारा गर्म हो गया है तो ये देखिए, अब हम इसमें वन फोर टीस्पून Zeera डाल देंगे और इसी, इसी के साथ एक Bay लीफ डाल देंगे। थोड़ा इसको हम क्रैक होने देंगे। खुशबू के लिए Bay लीफ डाल दिए क्योंकि बिरयानी मैगी है हमारी। तो इसमें थोड़ा सा प्याज मैंने देखिए कट कर रखा है, मिन स्लाइस बहुत ही बारीक मैंने कट किया है। इसको हम गोल्डन फ्राई करेंगे। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इसका कलर चेंज होने लगा है। बस कुछ ही देर में इसको हम निकालेंगे प्लेट में और इसको हम ऊपर से डाल लेंगे बिरयानी जब हमारी तैयार हो जाएगी बिरयानी मैगी, क्योंकि ये बिरयानी मैगी है इसीलिए प्याज को ऊपर से डालेंगे। ये हो गई है फ्राई, तो इसको मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब इसी Oil में हम थोड़ा सा प्याज कटा हुआ डाल देंगे, बस थोड़ा ही सा मैंने कट किया था। और एक टमाटर को मैंने कट कर रखा है, ये भी हम डाल देंगे। तो इसको हम थोड़ा सा भूनेंगे। तो इसमें अब हम थोड़ा मसाला ऐड करेंगे। Ginger garlic paste लिया है मैंने, बस ज़रा सा ही ले लिया है क्योंकि एक ही piece मैं मैगी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, उसी हिसाब से मैं इसमें इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी मसाला वगैरह। तो थोड़ा सा Ginger garlic paste इसमें ऐड करेंगे। फ्लेम मैं यहाँ पे थोड़ा लो कर देती हूँ क्योंकि हमें इस टमाटर को सॉफ्ट कर लेना है। इसी के साथ देखिए मैंने थोड़ा सा Biryani masala लिया है और थोड़ा सा Haldi powder और Red chilli powder. तो ये मसाला हम डाल देंगे। Biryani masala आप ज़रूर से ऐड करिएगा, अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल गरम मसाला पाउडर भी ले सकते हैं, वो तो सबके पास घर में अवेलेबल होता है किचन में। तो मसालों को थोड़ा मिलाएंगे टमाटर में। अब मैं यहाँ पे नमक ऐड कर रही हूँ, सिर्फ और टमाटर और प्याज मसालों का ही नमक डालेंगे क्योंकि जो हम biryani Maggi masala डालेंगे तो उसमें नमक पहले से ही रहता है, तो सिर्फ मसालों का ही नमक डालेंगे, टमाटर और प्याज का। थोड़ा मैंने पानी ऐड किया है जिससे कि टमाटर जो है हमें थोड़ा सॉफ्ट कर लेना है। सूख सा गया था इसीलिए मैंने बस ज़रा सा ही पानी ऐड किया है।
तो ये देखिए भून कर तैयार है हमारा। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तकरीबन मैं यहाँ पे आधा गिलास से थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड करूँगी। अगर थोड़ी ज़रूरत रहेगी तो मैं इसमें थोड़ा पानी और ऐड करूँगी। तो पानी को हमें उबाल दे ले दे लेना है। इसको एक उबाल आने तक हम पकाएंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पे हाई कर दिया है। तो अब हम इसमें मैगी डाल देंगे। छोटा पैक जो आता है बारह रुपये वाला, वही मैंने डाल दिया है एक पैक। तो मैगी को हम मसाले में मिलाएंगे। ये देखिए थोड़ा पानी कम लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेती हूँ, जिससे कि अच्छे से कुक होगी मैगी हमारी। मगर हमें इसको पूरा नहीं पकाना है, बस एक उबाल आएंगे आने तक इसको हम पकाएंगे। उसके बाद हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसमें Egg डालेंगे। Egg डालकर भी हमें इसको पका लेना है। तो बस देखिए इसमें उबाल आने वाली है। जैसे ही उबाल आएगी तो फ्लेम पे हम एक तवा रखेंगे, उसके ऊपर हम पैन रख देंगे। तो अब हमें इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है। ऊपर से एक अंडा हम डाल देंगे, Egg तोड़कर। तो ये देखिए ये मैंने Egg डाल दिया है। ऊपर से थोड़ा सा हम नमक ऐड करेंगे और थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे, ब्लैक पेपर पाउडर। ये आप ज़रूर से डालिएगा, नमक और काली मिर्च का पाउडर। अब जो हमने गोल्डन की प्याज रखी थी साइड में, ये हम ऊपर से डाल देंगे और एक हरा मिर्च कट करके डालेंगे। अभी मैंने Maggi masala नहीं डाला है, Maggi masala भी हम डालेंगे। इसको अभी हम थोड़ी देर कुक होने देंगे। बस दो मिनट के बाद हम देखेंगे तो इसमें हम Maggi masala भी ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल लो फ्लेम पे ये पक ही रही है। Egg देखिए थोड़ा हमारे पकने स्टार्ट हो गए हैं। तो अब हम ऊपर से ही Maggi masala डालेंगे। आप चाहें तो मसालों के साथ भी डाल सकते हैं, मगर ऊपर से डालने से क्या होगा कि जो मैगी की जो मेन फ्लेवर होता है वो नहीं आता है फिर। तो मैंने ऊपर से डाल दिया है। आप चाहें तो ऊपर से डालिए या फिर आप मसालों के साथ भी डाल सकते हैं Maggi masala. तो अब हम इसको 10 मिनट के बाद देखिए, इसको मैंने खोल कर चेक किया है, बिल्कुल लो फ्लेम पे ही मैंने इसको पकाया। तो Egg देखिए हमारा अच्छे से कुक हो गया है। तो बस ये मैगी हमारी बनकर तैयार है। 10 मिनट के बाद मैं इसको सर्व करूँगी। तो ये देखिए हमारी Egg Biryani Maggi बनकर तैयार है। इसको अब हम प्लेट में सर्व कर लेंगे। 10 मिनट मैंने इसको तवे पे ऐसे ही छोड़ दिया था। तो देखिए कितने अच्छे से ये कुक हुई है।
Egg के साथ। और कितने अच्छे से हमारा Egg भी टन अच्छे से पका है, क्योंकि अगर ये थोड़ा सा बाकी रह जाता था तो जो इसका वाइट पार्ट है वो थोड़ा बहसा जाता है। मगर पैन आपने देखा कितना साफ़ था। ज़बरदस्त खुशबू आ रही है मैगी बिरयानी की। और ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है कि आप जब इसको एक बार बनाएंगे तो आप इसको अक्सर ही बनाकर खाना पसंद करेंगे। इसको हर कोई बना सकता है। मैगी लवर्स तो इसको बहुत ही पसंद करते हैं Egg के साथ। तो इस तरह से बनाइए egg biryani Maggi recipe. Recipe पसंद आने पर चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी की वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।